यीशु मसीह इस समय परमेश्वर के दाहिनी ओर है और वहां से प्रार्थना कर रहा है हमारे लिए। आमीन। मध्यस्थी की प्रार्थना कर रहा है। इफिसियों दो पाँच छः सात में लिखा हुआ है कि वो मध्यस्थी की प्रार्थना कर रहा है। इफिशियंस टू फाइव सिक्स सेवन, हालेलुया। अगर हम पढ़ेंगे तो परमेश्वर ने यीशु मसीह को अपनी दाहिनी ओर रखा है। इफिशियंस टू फाइव, जब हम अपराधों के कारण मरे हुए थे तो हमें मसीह के साथ जिलाया, अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है। सिक्स, और मसीह यीशु में उसके साथ उठाया और स्वर्गीय स्थानों में बैठा दिया। हमें परमेश्वर ने उठाया जब हम आत्मिक रूप में थे, आए और मसीह के साथ बैठाया और हमें उसके संग जिलाया।
हालेलुया।
सेवंथ, कि वो अपनी उस कृपा से जो मसीह यीशु में है हम पर है, जो यीशु मसीह में हम पर है, आने वाले समयों में अपने अनुग्रह का असीम धन दिखाए। Praise the Lord. वो क्या प्रार्थना कर रहा है कि जो परमेश्वर का अनुग्रह असीम धन हमारे लिए रखा हुआ है, परमेश्वर, हेलो, आप इसको समझिए, यीशु मसीह धरती पर आया, प्रेज द लॉर्ड, उसने हमारे लिए बलिदान किया, उसने हमें पापों श्रापों से मुक्त किया और हाथों में लहू का निशान लेकर, जख्म लेकर वो पिता के दाहिनी ओर बैठ गया और वहां प्रार्थना कर रहा है ताकि हम उस असीम धन को जाने। <coughs> हालेलुया। उस असीम यानी कि बहुत ज्यादा धन को जाने जो परमेश्वर हम पर करने वाला है। आप सिर्फ चर्च में ही आना अंतिम समझते हैं। आप समझते हैं कि हमने पश्चाताप किया, बपतिस्मा लिया और कलीसिया में आए, चुने गए, हो गया। लेकिन Bible क्या कह रही है? ये शुरुआत है। कलीसिया में आना आपको इसका ज्ञान देना ताकि आप उस असीम धन को, उस अनुग्रह को जो परमेश्वर आपके जीवन में अभी करने वाला है उसको समझें। हेलो, पहले हम सीरियस थे कि हम पापों श्रापों से मुक्त हो गए, अब हमें मुक्त होना है, परमेश्वर मुझे बचा ले। अच्छा, यीशु मसीह बचाएगा, यीशु मसीह बचा ले। यीशु मसीह ने बचा लिया, आपको अपना नाम दिया, अपने लहू से आपको शुद्ध किया और यीशु मसीह बैठ गया। यीशु मसीह बैठा स्वर्ग में पिता परमेश्वर के दाहिनी ओर, आप परमेश्वर के राज्य से अपने राज्य में चले गए, फिर चले गए आप।
परमेश्वर आपको क्या बताना चाहता है मेरे भाई मेरी बहन, कि अभी आपके जीवन में उसका कार्य, उसका अनुग्रह शुरू हो रहा है। अभी आप कुछ नहीं जानते हैं वो आपको क्या दे सकता है, आपका जीवन कैसा होना चाहिए आप नहीं जानते हैं। Praise the Lord. वो प्रार्थना कर रहा है। आज मैं आपको प्रार्थनाओं के बारे में बताऊंगा। Praise the Lord. हम दो व्यक्तियों की प्रार्थनाओं के बारे में सी, सी, सीखेंगे। एक इब्राहिम का नौकर एलीएजेर और दूसरा याकूब। इन दोनों की प्रार्थनाओं में क्या अंतर था? याकूब किसका बेटा था? किसका बेटा? इसहाक का बेटा। Hallelujah, praise the Lord. याकूब के कितने बच्चे थे? बारह। याकूब की कितनी बच्चियां थीं? लड़कियां कितनी थीं? हालेलुया। बीवियां कितनी थीं? दो। हैं? दो दासियां। दो दासियों के नाम बताइए। जिल्फा और लिया। बिल्हा। लिया उसकी पत्नी का नाम है। Hallelujah, praise the Lord. तो आज मैं आपको इन प्रार्थनाओं के बारे में बताऊंगा, एलीएजेर की प्रार्थना और याकूब की प्रार्थना। देखिए, प्रार्थना परमेश्वर क्यों चाहता है कि हम करें? प्रार्थनाएं हमारे जीवन में बहुत बड़ा काम करती हैं। प्रार्थनाएं परमेश्वर से सीधी वार्तालाप है। प्रार्थनाएं परमेश्वर से एक संबंध है जो हमें बना के रखना है। हालेलुया। याकूब की यहां पर हम प्रार्थना देखेंगे। हालेलुया। पढ़िए बेटे, अट्ठाईस का बीस पढ़िए। ध्यान से इस प्रार्थना को समझने की कोशिश करिए और फिर मैं बताऊंगा कि आप लोग कैसी प्रार्थनाएं करते हैं और एलीएजेर ने कैसी प्रार्थना की थी। बोलिए बेटा, अट्ठाईस का बीस।
तब याकूब ने यह मन्नत मानी, यदि परमेश्वर मेरे संग रहकर इस यात्रा में मेरी रक्षा करे और मुझे खाने के लिए रोटी और पहनने के लिए कपड़ा दे और मैं अपने पिता के घर के कुशल से लौट आऊं तो यहोवा मेरा परमेश्वर ठहरेगा।
हाँ, Praise the Lord. ध्यान से इस प्रार्थना को समझिए। मैं एक बार फिर आपके लिए ये प्रार्थना पढ़ना चाहूंगा, ध्यान से समझिए। 28 का 20। और याकूब ने ये मन्नत मानी, प्रार्थना की कि यदि परमेश्वर मेरे संग रहकर इस यात्रा में मेरी रक्षा करे और मुझे खाने के लिए रोटी, पहनने के लिए कपड़ा दे और मैं अपने पिता के घर में सकुशल क्षेम से पहुंच, पहुंच जाऊं, तो यहोवा मेरा परमेश्वर ठहरेगा। Praise the Lord. अब इस प्रार्थना को आपने समझ लिया? हालेलुया। हम दोबारा इस प्रार्थना पे आएंगे। इससे पहले मैं आपको क्या बता रहा हूं, याकूब कौन था? पर ईशु, इसहाक का पुत्र था। हालेलुया। इसका बड़ा भाई था एसाब। एसाब जब ये दोनों बड़े हुए तो एसाब जो था वो शिकारी था और याकूब जो था वो अपने घर में अपनी माँ का हाथ बटाता था, तो माँ का वो प्रिय था। और जो एसाब था वो अपने पिता का प्रिय था, क्योंकि पिता को खाने का बहुत शौक था। अगर आपने पढ़ी होगी Bible, 27वां अध्याय पढ़ा होगा तो उसमें देखे होंगे आपने कि किस तरीके से एसाव ने अपने पहलौठेपन की वैल्यू को नहीं समझा, अपने पहलौठेपन की वैल्यू को नहीं समझा। जो अधिकार परमेश्वर ने उसे दिया था, इस संसार में आने का पहला अधिकार उसको दिया था, उसने नहीं समझा। और कुछ दाल और कुछ रोटी के लिए उसने अपने भाई याकूब को वो पहलौठापन बेच दिया। और Bible कहती है कि अंत तक वो रोता रहा, लेकिन वो परमेश्वर का आशीष कभी नहीं पा पाया। मैं आपको सच कह रहा हूं, जो अधिकार आपको परमेश्वर ने दिया है ना, अपना पुत्र बनाकर, अपनी पुत्र बन, पुत्री बनाकर, उसकी वैल्यू को समझिए आप, उसकी वैल्यू को समझिए। परमेश्वर ने आपको अपनी पुत्री बनाया है, अपना पुत्र बनाया है। संसार का कोई भी सुख, संसार का कोई भी रिश्ता इस रिश्ते से ऊपर नहीं है, याद रखिए। इसलिए पहला संबंध हमारा परमेश्वर से है। जो परमेश्वर ने कहा है उसको मान्यता दीजिए अपने जीवन में। Hallelujah, praise the Lord. तो इसने क्या किया? इसने पहलौठेपन का अधिकार बेच दिया। और उसके बाद क्या हुआ? जब अंत में इसहाक बूढ़ा हो गया तो इसहाक मरने पर था, तो उसने अपने बेटे से कहा, एसाव से, कि भाई मैं मरने पर हूं, तू बड़ा है। और उस समय क्या है, जो पिता आशीर्वाद देता था, परमेश्वर पिता के द्वारा आशीर्वाद दिया करता था और वो आशीर्वाद सक्सेस हुआ करते थे। Praise the Lord. तो उसने, इसहाक ने कहा कि मैं मरने पर हूं एसाव, तू ऐसा कर भाई, मेरे लिए एक अच्छा सा बछड़ा लेकर आ, शिकार करके आ और उसे मार के जैसा मैं मुझे पसंद है, जैसा मैं चाहता हूं, मेरे स्वाद के मुताबिक <clears throat> उस बछड़े को बनाकर लेकर आ और मुझे खिला, तब मैं खाने के बाद तुझे आशीष दूंगा। Praise the Lord, hallelujah. उसने कहा ठीक है। रिबका ने इस चीज को सुन लिया और रिबका ने अपने याकूब से कहा कि देख, पिता ने तुझे आशीष से वंचित करने की ठानी है, सारा आशीष वो एसाव को दे देगा, इसलिए मैं चाहती हूं कि वो आशीष तुझे मिले और तुम जाओ, मैं तुझे खाना बना के देती हूं, तू जल्दी से बछड़ा लेकर आ और तू अपने पिता के पास खाना लेके पहले पहुंच जा, ताकि तेरा पिता तुझे आशीष दे दे। हालेलुया। ऐसा आपको आशीष क्यों नहीं मिल रहा है पता है? क्योंकि उसने अपने पहलौठेपन के अधिकार को छोड़ दिया था। हालेलुया। आप एक मसीह हैं, आपके जीवन में सुख आते आते क्यों रुक जाता है, क्यों काम नहीं होता? क्योंकि आपने कहीं ना कहीं परमेश्वर को पहला स्थान नहीं दिया। मैं आपको चैलेंज करता हूं, अगर आप परमेश्वर को पहला स्थान देंगे ना, तो जिन आशीषों के बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा वो आशीषें आपके जीवन में आएंगी। हालेलुया। तो यहां पर क्या हुआ, रिबका ने या, याकूब से कहा कि तू लेकर आ। या, याकूब ने कहा कि मां तू क्या कह रही है, अगर मैं पकड़ा गया तो भाई मुझे मारेगा, बाप करेगा और बाप मुझे श्राप दे देगा। उसने कहा नहीं मैं हूं ना, तू चिंता मत कर। तो उसने क्या किया कि एसाव के बिल्कुल शरीर में रोए रोए थे, बाल बाल थे, बाल थे उसके शरीर में। तो याकूब को उसने बछड़े की खाल पहना दी ताकि बछड़े के बाल दिखें, बाप कम देखता था। Praise the Lord. इसहाक था, बहुत बूढ़ा हो गया था, उसकी आंखों में रोशनी कम थी, तो उसने कहा कि उसकी उसकी आंखों को धोखा देने के लिए उसने बछड़े के बाल का एक जो जैकेट है वो उसको पहनाया, याकूब को पहनाया और खाना लेकर वो गया। और पूरी स्टोरी आप उसको पढ़िएगा कि किस तरीके से वो आशीष लेकर आ गया। जब वो आशीष लेकर आ गया, सारी ब्लेसिंग्स इसहाक ने जो या, जो एसाव को देने वाला था वो उसने याकूब को दे दी। हालेलुया। लेकर आ गया और उसके बाद एसाव गया खाना लेकर अपने पिता के पास कि पिता तूने कहा था खाना देख मैं लेकर आया हूं। कहते तू कौन है? कहता मैं तो एसाव हूं। कहता वो कौन था जो अभी आया था और मैंने उसको सारी आशीषें दे दी हैं। एसाव रोने लगा कि परमेश्वर कोई तो आशीष हो जो मेरे लिए हो, प्लीज पिता मेरे लिए आशीष दे दे। कहते हैं मैंने सारी आशीषें उसको दे दी हैं। आमीन। वो रोता रहा और उसने मन में दृढ़ निश्चय किया कि मेरे पिता के मरने के बाद मैं याकूब को नहीं छोड़ूंगा, उसको मार के रहूंगा। जैसे ही रिबका को पता लगा तो उसने क्या कहा कि जाओ याकूब तुम मेरे भाई के घर लाबान के घर जाओ और वहां शादी करके आओ। Praise the Lord, hallelujah. तो यानी कि रिबका ने और इसहाक ने कहां भेजा? लाबान के पास अपने बेटे को भेजा। किसके लिए? किसके लिए? हालेलुया। किसके लिए भेजा? शादी के लिए। हालेलुया। और वो शादी के लिए निकला। एक लूज क्षेत्र था, वहां पर जाकर वो सोया और वहां पर उसने देखा कि स्वर्ग की सीढ़ियां खुली हुई हैं। जब वो सोया तो उसने देखा कि उसके ऊपर से वहां से सीढ़ियां हैं और स्वर्गदूत जा रहे हैं और स्वर्गदूत आ रहे हैं। तो वो परमेश्वर का धाम था वहां। वहां उसने खंबा खड़ा किया और उसको बैथल बना दिया, बैथलम बना दिया। उसका नाम बैथलम हो गया। Praise the Lord. अब मैं आपको दोबारा इसमें ले जाना चाहता हूं। उत्पत्ति 28 का 20 हम पढ़ेंगे। देखिए, जो याकूब है वो प्रार्थना करता है कि याकूब ने यह मन्नत मानी कि यदि परमेश्वर मेरे संग रहकर इस यात्रा में मेरी रक्षा करे और मुझे खाने के लिए रोटी और पहनने के लिए कपड़ा दे और मैं अपने पिता के घर में सकुशल क्षेम से पहुंच जाऊं तो यहोवा मेरा परमेश्वर होगा। हालेलुया। किसके लिए निकला था घर से याकूब? किसके लिए निकला था? किसके लिए निकला था? यहां शादी का जिक्र है? आमीन। क्यों नहीं है? Praise the Lord. जिस काम के लिए आप निकले हैं, जिस काम के लिए आप जा रहे हैं, जो आपका मकसद है, जो आपका उद्देश्य है, उसके लिए प्रार्थना नहीं कर रहे हैं आप। ये प्रार्थना करते समय उसके अंदर क्या था? डर था कि मैं अपने भाई को धोखा देकर आया हूं। हेलो, आप जो प्रार्थना करते हैं ना, अगर आप पूरी तरीके से शुद्ध नहीं हैं, अगर आप पूरी तरीके से पवित्र नहीं हैं, तो आपकी प्रार्थनाएं पूरी मुकम्मल नहीं होती हैं। Bible हमें क्या बताती है? हम जो मांगते हैं परमेश्वर हमें देता है। हम जो प्रार्थना करते हैं परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को सुनता है। यहां पर इसमें देखिए 28, 20 और 21 में कि वो गया और उसे खाने को भी मिला, उसको रहने को भी मिला, वापस भी वो आया, लेकिन उसको दो बीवियां मिल गई। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। अपनी प्रार्थनाओं को ध्यान से समझिए। जब आप प्रार्थना करते हैं तो क्या प्रार्थना कर रहे हैं आप? प्रार्थना करने से पहले अगर प्रार्थना करते समय आपके अंदर कोई पाप है, आपके अंदर कोई ईर्ष्या है, आपके अंदर कोई द्वेष है, आपके अंदर कोई घमंड है, तो आपकी प्रार्थनाएं मुकम्मल नहीं हो पाएंगी।
Praise the Lord, hallelujah. याकूब ने क्या प्रार्थना की कि मुझे खाने को मिले, मुझे रोटी मिले, मुझे कपड़ा मिले और मैं सुरक्षित अपने पिता के घर में पहुंच जाऊं। लेकिन उसने अपनी पत्नी के लिए नहीं प्रार्थना की कि परमेश्वर मैं यहां से अपनी मां के द्वारा भेजा गया हूं, मुझे आशीषित पत्नी मिले। Hello, praise the Lord. और ये प्रार्थना करके वो अपने मामा के घर में गया। अगर आप Bible पढ़ेंगे, अट्ठाईस और उनतीसवां और तीसवां अध्याय पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि मामा के घर में गया और उसे राहाल, राहल मिली, राहेल मिली, राहेल मिली और राहेल से उसे प्यार हो गया कि मैं हाँ इससे मुझे शादी करनी है। Praise the Lord. और उसके मामा, देखिए आज मैं आपको कहानी बता रहा हूं, वचन से ज्यादा कहानी आप सुनेंगे तो आपके अंदर बैठेगी, ध्यान से समझने की कोशिश करिए। तो वहां पर उसे राहेल मिली और जैसे ही लाबान को पता लगा कि ये रिबका का बेटा है तो उसने कहा कोई बात नहीं, मैं अपनी बेटी की शादी करने के लिए तैयार हूं। लेकिन लाबान जो था वो धोखेबाज था, लाबान जो था वो धोखेबाज था। उसने कहा इतना अच्छा लड़का है, मेरी बड़ी लड़की जो है वो थोड़ी सी आंखें कमजोर हैं उसकी, मोटा चश्मा पहनती है, दिखने में थोड़ी नाक भी मोटी है, इसको कौन लेगा, तो पहले इसको सेट करो। राहेल तो खूबसूरत है, वो तो सेट हो ही जाएगी, पहले इसको सेट करो। तो जैसे ही उसने कहा कि साहब, अरे याकूब तू क्या मेरे यहां ऐसी रहेगा? कहता ठीक है, मैं तेरी मजदूरी करने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं मजदूरी के ब-, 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 बदले में राहेल का हाथ मांगता हूं। उसने कहा ठीक है, मैं तुझे राहेल दे दूंगा, किसी और को देनी है मैं तुझे दे दूंगा। तो उसने सात साल शादी, सात साल उसने काम किया राहेल के लिए, और सात साल के बाद जब सात साल पूरे हुए तो वो अपने लाबान के पास आया कि लाबान देख सात साल पूरे हो गए और अपने कहे अनुसार बात कर और मुझे तू मेरी पत्नी दे दे। उसने कहा ठीक है। पंचायत को बुलाया, समाज के लोगों को बुलाया, भोजन वगैरह सब कुछ दिया, सबको बात हुई और अल्टीमेटली उसकी शादी कर दी। शाम को शादी हुई और शाम को घूंघट में लिया को लेकर वो आ गया लाबान, और लिया को उसको त, उसके तंबू में रख दिया। वहां पर लाइट्स तो होती नहीं थी, दिन तो होती थी, दिए की, दिए की बाती। हालेलुया। जब वो सुबह उठा तो उसने देखा अरे ये तो राहेल नहीं है, तो लिया है। देखा ये क्या है भाई, तूने धोखा दिया मुझे, धोखा क्यों दिया तूने मुझे? तो उसने कहा भाई ये बड़ी लड़की है, हमारे यहाँ ऐसी ऐसा नहीं होता कि पहले छोटी की, की शादी करते हैं, छोटी लड़की की शादी करते हैं और बड़ी बैठी रहे, इसलिए मैंने बड़ी की शादी की तुझसे, और तू चाहता है तो छोटी भी तुझे मिल जाएगी।
Hallelujah, praise the Lord. लेकिन याकूब भूल गया कि लाबान ने उसे धोखा दिया। क्यों धोखा दिया? क्योंकि वो भी धोखा देकर आया था। आमीन। आप भूल जाइए, अगर आप किसी को धोखा दे रहे हैं, आप भूल जाइए कि आपको, अगर आप इस खुशफहमी में हैं कि आपको धोखा नहीं मिलेगा तो आप गलत हैं। आपको भी इससे बड़ा धोखा मिलने वाला है। किसी को धोखा मत दीजिए। जो देंगे, Bible का वचन क्या है? जो बोगे वही काटोगे। आमीन। अगर आप धोखा दे रहे हैं आज, तो आज ये तय हो गया कि आपके नाम पर भी कहीं ना कहीं धोखा लिखा गया है, कहीं ना कहीं लिखा गया है। हालेलुया। स्तिफनुस को जब महायाजक और फारसी और सदूकी मार रहे थे तो पौलुस वहां पर खड़ा हुआ था जब स्तिफनुस को पथराव हो रहा था। याद है? स्तिफनुस को जब पथराव पथराव हो रहा था तो पौलुस वहां पर खड़ा हुआ था। पौलुस, पौलुस की सम्मति थी कि उसको पत्थर मारे जाएं, स्तिफनुस को पत्थर मारे जाएं। और अगर आप याद होगा कि एक्ट्स प्रेरितों का काम 16 में जब लुस्त्रा में पौलुस गया था सुसमाचार सुनाने के लिए, तो पौलुस को भी पथराव हुआ था। याद है? पौलुस को भी पथराव किया गया था। आप जो करेंगे आपके संग वैसा होगा। किसी का गला मत दबाओ, किसी की मजबूरी का फायदा मत लो। आज आप लेंगे, कल को आपको ऐसी सिचुएशन में आपका गला दबाया जाएगा ना जब आप सोच नहीं सकते। Praise the Lord. तो यहां पर क्या हुआ कि लाबान ने धोखा किया और उसको दो बीवियां दे दी। हालेलुया, दो बीवियां दे दी। और आप इस वचन को पढ़ेंगे, इस किताब को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि 7 साल लिया के लिए, 7 साल राहेल के लिए और 6 साल उसने वहां पर मजदूरी की, यानी कि 20 साल उसने अपनी जिंदगी के गुजारे। 20 साल उसने अपनी जिंदगी के गुजारे, लेकिन उस प्रार्थना पर उसने विश्वास नहीं किया जो परमेश्वर से उसने की थी। प्रार्थना क्या है? आप प्रार्थना को क्या समझते हैं? जब आप प्रार्थना करते हैं, क्या आप ये समझते हैं कि मैंने प्रार्थना की है यार, अभी होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो कोई बात नहीं यार, कर दी प्रार्थना। हालेलुया। मैं आपको सच कह रहा हूं, अगर तो आप प्रार्थना को एक वैल्यू देते हैं कि मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की है और मेरी परमेश्वर प्रार्थना सुनेगा, तो आपको उस प्रार्थना के मुताबिक अपने जीवन को गुजारना है। Hello, praise the Lord, praise the Lord. आपको पता है यीशु मसीह क्यों मरा? आपको शुद्ध करने के लिए, आपको पवित्र करने के लिए। और आपको क्यों पवित्र करता है वो? ताकि जब पवित्रता के बाद, उस पवित्रता के साथ जब आप प्रार्थना करते हैं तो आप उसकी कीमत को समझते हैं। जब आपके अंदर शुद्धता होगी, जब आपके अंदर पवित्रता होगी, और तब जब आप प्रार्थना करेंगे, उस प्रार्थना में सामर्थ होगा। हालेलुया। याकूब की प्रार्थना में क्या था? उसकी प्रार्थना में स्वार्थ था, डर था कि मैं जो करके आया हूं मुझे सुरक्षित अपने पिता के घर लौटा दे, क्योंकि उसे डर था कि ऐसा आप जिसको मैं धोखा देकर आया हूं कहीं वो मुझे मारे ना, क्योंकि उसने कहा है मैं मारूंगा, उसने कहा है मैं बदला लूंगा। हालेलुया। तो वो डर उसके अंदर है। आपका डर आपकी प्रार्थनाओं को बिगाड़ देता है, आपका स्वार्थ आपकी प्रार्थनाओं को बिगाड़ देता है। याकूब 20 साल काम करने के बाद जब वापस आया, और वापस आने के बाद जब उसने कहा कि मैं अपने भाई एसाव के पास जाऊंगा, परमेश्वर ने कहा जा एसाव के पास जा। यहाँ लो, लो, लोबान, लाबान का एक पूरा चैप्टर है किस तरीके से वो आया और उसने उसे मारने की कोशिश की, लेकिन परमेश्वर ने लाबान से कहा कि नहीं, याकूब को छूना मत तुम, और वो वहां उनसे मिला और चला गया। लेकिन परमेश्वर ने कहा क्या तू अपने पिता के घर जा। हालेलुया। लेकिन वो जो डर था याकूब को, उस डर की वजह से वो अपने पिता के घर नहीं गया, एसाव से मिलने के लिए गया। और जब उसने देखा, सुना, उसके लोगों ने कहा कि साहब एसाव 400 आदमियों को लेकर तो उससे मिलने के लिए आ रहा, तो वो और डर गया, और डर गया वो कि 400 आदमी आ रहे हैं, अब तो वो मुझे मार देंगे। इसलिए उसने क्या किया कि पहले अपने नौकरों को भेजा, फिर दासियों को भेजा, फिर बच्चों को भेजा, फिर और जो लिया और जिल्फा और बिल्ला को भेजा, फिर राहेल को भेजा, और उसके बाद खुद पीछे पीछे चल रहा था कि अगर हम मारेंगे तो पहले उनको मारेंगे, फिर इसको मारेंगे, फिर उसको मारेंगे, उसके बाद मेरा नंबर आएगा। इतना चालाक था वो। लेकिन परमेश्वर का कृपा और परमेश्वर का चुना हुआ था, ये उसे एहसास नहीं था। एसाव आया, एसाव ने कहा नहीं कोई बात नहीं, मेरे दिल में ऐसे कुछ नहीं है, हम लोग मिले हैं, तेरे बच्चे मेरे बच्चे, और आजा तू, हम लोग साथ में चलेंगे। अब भी उससे शक था कि नहीं नहीं, समझदार इंसान, एक हिंदी में कहावत है, सियाना कौवा हमेशा गू पे ही गिरता है।
सियाना कौआ जो होता है ना, वो बहुत अपना ही नुकसान करता है वो। तो ये भाई साहब सियाने थे। ऐसा आपने कहा कि चल मेरे साथ, उसने कहा नहीं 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 तू जाना, मैं बच्चों के संग हूं, थोड़ा धीरे चलता हूं मैं, तू तो तेज निकल जाएगा और मैं अपने बच्चों के संग आराम आराम से आऊंगा, इसलिए प्लीज चला जा तू। उसने कहा ठीक है कोई बात नहीं। उसको नहीं पता था कि इसके अंदर डर है, इसके अंदर कहीं ना कहीं चालाकी है। <clears throat> हालेलुया। आपकी चालाकी आपको गलत तरीके से लेके जाती है, आपकी चालाकी आपको गलत, आपके जीवन में गलत काम करवाती है, आपको नहीं पता है। चालाकी नहीं करिएगा कभी परमेश्वर से। आप समझते हैं मैं चालाकी करूंगा, <clears throat> आप समझते हैं कि पास्टर को क्या पता चलेगा यार, प्रभु क्या पता चलेगा, मैं थोड़ा सा काम करना, थोड़ा सा झूठ बोलने में क्या होता है यार। आजकल ये फेम, आजकल ये मतलब वो हो गया है, एक तरीका हो गया है मसीहों में, थोड़ा सा झूठ बोलना चलेगा यार, इतना से झूठ में कुछ नहीं होता, थोड़ा झूठ चलता है। आपकी चालाकी ही आपको पीछे लेके जाएगी। Praise the Lord, hallelujah. तो याकूब जो है एसाव के साथ पीछे नहीं गया, लेकिन वो कहां गया? शेकेम चला गया। शकेम एक जगह थी, वहां पर हमोर रहता था, राजा था, उनकी जगह थी, और वहां जाके उसने पैसे देकर जगह मोल ली और वहां पर उसने अपने बच्चों का और अपने सारे लोगों का तंबू लगा दिया। हालेलुया। वहां पर क्या हुआ? देखिए, उसने धोखा दिया। परमेश्वर ने कहा तू एसाव के साथ जा, वो नहीं गया। जब हम परमेश्वर की बात नहीं मानते हैं, उसने क्या प्रार्थना की थी परमेश्वर से कि मैं अपने घर जाऊं, परमेश्वर उसके साथ था। परमेश्वर ने कहा तो जो अपने अपने घर जा, लेकिन नहीं गया वो। आप मांगते कुछ हैं और करते कुछ हैं। आप परमेश्वर से प्रार्थना कुछ और करते हैं और काम कुछ और करते हैं। That is wrong. पहले आप सोचिए मुझे क्या प्रार्थना करनी है। प्रार्थना करने से पहले सोचिए कि मैं परमेश्वर से मांग रहा हूं और वो मेरी प्रार्थना सुनता है। हेलो, याकूब ने सोचा कुछ, प्रार्थना कुछ की और चला कुछ। शकेम में गया, वहां पर एक नया अन्य जाति का इलाका, और शकेम में जाकर उसकी जो बेटी थी दीना, वो वहां की सहेली लड़कियों के संग घूमने के लिए निकली। और वहां पर हरो हमोर, जो शकेम का बेटा था हमोर, उसने दीना को देखा, उसका मन ललचा गया, उसने उसका बलात्कार कर दिया। उस लड़की का बलात्कार हो गया। Bible का पहला बलात्कार, Bible लड़की का बलात्कार हो गया। Praise the Lord. अब सोचिए आप, परमेश्वर आपके साथ नहीं है। परमेश्वर जो कह रहा है आप उसके अनुसार नहीं चल रहे हैं। याकूब की बेटी का बलात्कार हो गया, वो चुना हुआ वंश, इब्राहिम का चुना हुआ वंश, उसको अन्य जाति ने भोगा। क्यों? क्योंकि आप परमेश्वर को समझ नहीं पाए, आप परमेश्वर के वचन को नहीं समझ पाए, आप उसकी आज्ञाओं को नहीं समझ पाए, और उसकी बेटी का बलात्कार हो गया। जब उसके भाई, दस भाई, ग्यारह भाई जब आए वहां से, उन्होंने देखा कि भाई हमारी बेटी के संग बलात्कार हो गया है। आप देखिए यहां पर फिर याकूब ने गलती की। उसके बाद हमोर और शकेम का जो, शकेम जो है वो अपने बेटे के संग आया, उसको अपनी, उसको उसकी बेटी से प्यार हो गया था, और वो याकूब के पास आया कि ऐसा है सर, मेरी जो, मेरा जो बेटा है वो आपकी बेटी से बहुत प्यार करता है, वो अपनी पत्नी बनाना चाहता है, तो आप प्लीज शादी करिए, आपको जो चाहिए मैं देने के लिए तैयार हूं, जो चाहिए आप जैसा चाहेंगे हम वैसे ही करेंगे। लेकिन जो इनके भाई आए उनके अंदर रोष आ गया, उनके अंदर गुस्सा आ गया कि हमारी बहन के संग बलात्कार किया। तो उन्होंने कहा ठीक है भाई, हम तो यहोवा के हैं, हम परमेश्वर के बंदे हैं, हम आपसे कैसे जुड़ सकते हैं जब तक आपका सुन्नत ना हो, खतना ना हो, सुन्नत भी कहते हैं, खतना ना हो। तो खतना क्या होता है भाई? खतना आपको करना पड़ेगा तो ही आप हमारे जैसे हो जाएंगे, और जब हम हमारे जैसे हो जाएंगे तो हम आपसे शादी करेंगे, आपकी लड़कियां हम लिया करेंगे और अपनी लड़कियां आपको दिया करेंगे। तो उन्होंने कहा ठीक है। <coughs> उन्होंने अपनी पूरी बरादरी को कन्फेस किया, कन्विंस किया कि भाई ठीक है यार, ये हमारे हो जाएंगे, हम इनके हो जाएंगे, खतना करना ना खतना कर लेंगे, हम इनको मानने लगेंगे। अब ये इनकी चाल थी भाइयों की, जो खतना करने में उसकी जो ऊपर के जब खतना करते हैं तो आदमी कमजोर हो जाता है, उसका लहू बहता है, तो तीन दिन तक वो थोड़ा कमजोर हो जाता है इंसान, वो आदमी कमजोर हो जाता है। तो उसने ऐसे किया, सबका पूरे इलाके का, शकेम के जितने भी लोग थे उन सबका खतना हो गया, सबका खतना हो गया और सब कमजोरी से बैठे हुए। और उसमें शमौन और लेवी, ये दो भाई थे जिन्होंने जाकर तलवार ली, और जब तीसरे दिन वो बिल्कुल कमजोर थे, उन्होंने सबको मार डाला, जितने आदमी थे शकेम के सबको मार डाला, और औरतों को लूट लिया, बच्चों को बंदी बना लिया उसने। Praise the Lord, hallelujah. तब परमेश्वर ने इसको दर्शन दिया याकूब को कि तू क्या कर रहा है, तू क्या कर रहा है, अपने भाइयों को और मूर्तियों को अलग कर और बैतलहम में जा। सोचिए आप, जब परमेश्वर आपके साथ नहीं होता है ना, तो आपकी बुद्धि काम नहीं करती है। सबसे पहले आपने परमेश्वर की बात नहीं मानी, आप एक अन्य जगह पर आए। उसके बाद अगर वहां के लोगों ने, वहां का एक आदमी ने आपकी बेटी का बलात्कार कर दिया जो कि बहुत गलत था, लेकिन अगर वो आप आज पश्चाताप करके आपकी बेटी को अपनी पत्नी बनाना चाहता है तो खून खराबे से तो अच्छा था ना कि आप पत्नी बना जाते उसकी। खून खराबे से तो अच्छा था कि उसकी पत्नी बना देते आप। लेवी, परमेश्वर ने लेवी गोत्र बनाया, लेवी वंश बनाया, लेवी वंश से परमेश्वर के याजक उत्पन्न हुए। उस लेवी ने हत्या की। Praise the Lord. आपका सही तरीके से परमेश्वर को ना समझना, आपका परमेश्वर के अनुसार ना चलना, आप नहीं जानते कि आपका आने वाले भविष्य, आपका वंश कितना गलत चाल चल सकता है। जब परमेश्वर नहीं होगा, आप पूरी उपस्थिति में आप उसको समझ ही नहीं पाएंगे। हेलो, आप क्या मांग रहे हैं? आप क्या मांग रहे हैं? अगर आप ये कहते कि परमेश्वर आज मुझे अच्छी नौकरी दे ताकि मैं भूखा, ताकि मैं रोटी खा सकूं। क्या कहा था याकूब ने कि अगर मैं स्वस्थ रहा और मैं रोटी खाता रहा, मुझे रोटी मिलती रही, पानी मिलते रहे, कपड़े मिलते रहे, तो परमेश्वर मेरा खुदा है। अगर तो आप ये प्रार्थना करते हैं कि मुझे रोटी मिलती जाए, मुझे खाना मिलता जाए, मुझे कपड़े मिलते जाएं, तो मेरा परमेश्वर यहोवा है, वो तो है। लेकिन उसके साथ साथ उसके वचन को समझना, उसकी आज्ञा पे चलना हमारे लिए रोटी, कपड़े, मकान से ज्यादा जरूरी है। हालेलुया। किस तरीके से? तब याकूब ने अपने राहेल से कहा कि वो मूर्तियां लेकर आई थी कि मूर्तियों को निकालो, अपनी मूर्तियों को निकालो, और वहां पर उसने वेदी बनाई। उसने वहां वेदी बनाई और वहां से वो बैथल गया। Praise the Lord. अब क्या प्रार्थना कर रहे हैं? और यहां पर एलीएजेर, इसने क्या प्रार्थना की? अगर उत्पत्ति चौबीस तेरह चौदह से हम पढ़ेंगे, एलीएजेर जो कि इब्राहिम का नौकर था। आप देखिए प्रार्थना में फर्क क्या है। मैं आज आपको क्या बताना चाहता हूं कि आप जो प्रार्थना कर रहे हैं, आप विश्वास करिए कि वो प्रार्थनाएं आपकी परमेश्वर सुन रहा है। आप जो प्रार्थना कर रहे हैं, विश्वास करिए कि वो, वो, पर, वो प्रार्थना परमेश्वर से कर रहे हैं। <coughs> हालेलुया। आपकी प्रार्थना स्ट्रेट होनी चाहिए। आपकी प्रार्थना से पता लगता है कि आप कितना प्यार करते हैं परमेश्वर को, आप कितनी इज्जत करते हैं परमेश्वर की। Praise the Lord, hallelujah. याद रखिए, जो बोएंगे वो काटेंगे। याकूब ने धोखा दिया, उसको धोखा मिला, धोखा मिला उसे।
वो अपना उद्देश्य भूल गया। आपका धोखा आपको उद्देश्य भुलवा देगा। हालेलुया। यहां पर एलीएजेर, जो कि इब्राहिम का नौकर, जो कि बहुत विश्वासकारी नौकर, इब्राहिम ने उससे कहा कि मेरे बेटे इसहाक की शादी करनी है और तू जा मेरे देश के लोगों के पास जा और वहां से मेरे बेटे के लिए एक लड़की लेकर आ। और उसको उसको वाचा में बांधा, उसको वाचा में बांधा और उससे कहा जा। उसने कहा ठीक है। मान लो अगर वहां से वो लड़की नहीं आई, उसने एक वाचा बांधी उसके साथ, आने के लिए मना कर दिया तो क्या करूंगा? क्या मैं तेरे बेटे को साथ लेके जाऊं वहां पर? तो कहा नहीं, मेरा बेटा नहीं जाना चाहिए। हेलो, परमेश्वर कभी नहीं चाहता है कि जहां से वो आपको निकाल कर लाया है वहां आप दोबारा जाएं। परमेश्वर नहीं चाहेगा कि आप संसार में वापस जाएं। उसे मना किया है एलीएजेर को, एलीएजेर इसहाक को दोबारा लेके मत जाना। अगर जिस लड़की को तू पसंद करे और वो लड़की मेरी बहू बनने के लिए आने के लिए तैयार ना हो, तू अपनी वाचा से मुक्त हो जाएगा, मत ला उसको, लेकिन मेरा बेटा नहीं जाएगा वहां पर। Praise the Lord, hallelujah. और विश्वास के संग प्रार्थना के साथ एलीएजेर गया और एलीएजेर जब वहां पहुंचा तो उसने एक कुआं देखा और वहां पर उसने प्रार्थना की। देखिए क्या प्रार्थना है, चौबीस का तेरह।
देख, मैं जल के इस सोते के पास खड़ा हूँ।
अब ये प्रार्थना परमेश्वर से कह रहा है। देखिए प्रार्थना क्या है, आप ये समझिए। आप ये प्रार्थना है बातचीत। हालेलुया। आप जब प्रार्थना करते हैं तो आप परमेश्वर से कैसे बात करते हैं? Praise the Lord. प्रार्थना, कई लोग कहते हैं कि हमें प्रार्थना करनी नहीं आती। कोई बात नहीं, आपको बोलना तो आता है ना। परमेश्वर से बातचीत करना ही प्रार्थना है।
मैं जल के इस सोते के पास खड़ा हूँ और नगरवासियों की बेटियाँ जल भरने के लिए निक, निकली आती है। इसीलिए ऐसा होने दे कि जिस कन्या से मैं कहूँ अपना घड़ा मेरी ओर झुका कि मैं पीऊँ, और वो कहे ले पी ले, पीछे मैं तेरे ऊँटों को भी पिलाऊंगी।
हालेलुया। अब देखिए उसने एक वाचा बांधी यहां पर। उसने कहा मैं उस लड़की से मिलने के लिए जा रहा हूं, यहाँ कई लड़कियां आ रही हैं और इस गांव की लड़कियां हैं, तो विश्वास करता हूं कि इन्हीं में से कोई लड़की होगी जो मैं इसहाक के लिए इसहाक के लिए चुनूंगा। तो मेरी ये है तमन्ना है, मुझे चिन्ह दिखा कि जो लड़की यहाँ पर अपना घड़ा लेकर आए पानी भरने के लिए और मैं उससे कहूँ कि भाई मुझे पानी पिला, और वो लड़की खुद कहे कि मैं तुझे तो पानी पिलाऊंगी लेकिन उसके बाद मैं तेरे ऊँटों को भी पानी पिलाऊंगी। ध्यान दीजिए कि उसके पास कई ऊँट थे। आप समझते हैं ऊँट कितना पानी पीते हैं? एक ऊँट एक ऊँट कम से कम दस बीस बाल्टी पीता है।
एक ऊंट दस बीस बाल्टी पानी पीता है। Praise the Lord. अब इस प्रार्थना में क्या था, समझिए, समझने की कोशिश करिए। वो प्रार्थना के द्वारा क्या मांग रहा था? उसके स्वभाव को देखना चाहता था कि लड़की जो है, जो मैं अपने बच्चे के लिए, इसहाक के लिए पसंद करने वाला हूं, उसमें नम्रता है, उसमें दीनता है, उसमें सहनशीलता है, उसमें प्रेम है। Praise the Lord. आपकी भी अगर बीवी आती है, आपकी भी अगर आप, आपने बहू ढूंढनी है, अगर बहू ढूंढनी है तो बता दूं, उन, उस बहू में ये गुण होने चाहिए। उसमें दीनता होनी चाहिए, उसमें नम्रता होनी चाहिए, उसमें प्रेम होना चाहिए, उसमें सहनशीलता होनी चाहिए। Praise the Lord. उस समय के जो कुएं होते थे वो नीचे हुआ करते थे। आप इसे पढ़ेंगे तो देखेंगे कि वो कुआं नीचे गई, कुआं भरने के लिए फिर ऊपर आई, और एक बाल्टी एक बार में भरती थी। और उसने क्या कहा कि मैं आपको पानी पिलाऊंगी, लेकिन आपके पिलाने के बाद आपके ऊंटों को भी पानी पिलाऊंगी। Praise the Lord. यानी कि एलीएजेर क्या देख रहा था उसमें? स्वभाव देख रहा था, परमेश्वर का स्वभाव। उस बच्चे के अंदर प्रेम। अनजान आदमी था वो, उसका रिश्तेदार नहीं था, पहली बार मिला था। कभी-कभी हम किसी को जानते हैं तो उसके लिए बहुत काम कर देते हैं, हमारा प्रेम, चलो हमें जानते हैं, ये पास्टर हैं, पास्टर के लिए मैं दस घड़े पानी भरूंगी, पास्टर के बेटे के लिए बीस घड़े पानी भरूंगी। लेकिन स्वभाव में सुख तब है जब आप किसी अनजान आदमी के संग वही स्वभाव दिखाएं। हालेलुया। याकूब उसके लिए अनजान था, ये सॉरी एलीएजेर उसके लिए अनजान था, इसलिए उसने कहा, और उसी स्वभाव से उसने प्रार्थना की, परमेश्वर ये स्वभाव उस बच्ची के अंदर होना चाहिए। देखिए आप इस प्रार्थना में कितनी बुद्धिमानी है कि वो अपना आंसर भी मांग रहा है। उसने ये नहीं कहा कि परमेश्वर खूबसूरत हो मेरी बच्ची, दीन हो, प्रेम हो, सब कुछ। उसने एक बोल दिया कि वो जो कहे कि मैं तेरे ऊँटों को भी पानी पिलाऊंगी। हालेलुया। और उसने क्या कहा, क्या किया?
ये वही हो जिसे तूने अपने दास इसहाक के लिए ठहराया हो।
हाँ।
इसी रीति मैं जान लूंगा कि तूने मेरे स्वामी पर करुणा की है।
हाँ।
और ऐसा हुआ कि जब वो कह ही रहा था कि रिबेका जो अब्राहम के भाई नाहोर के जन जन्माए मिल्का के पुत्र बतूएल की बेटी थी, वो कंधे पर घड़ा लिए हुए आई।
आगे जल्दी पढ़िए।
वो अति सुंदर और कुमारी थी और किसी पुरुष का मुंह न देखा था।
हम्म हम्म
वो कुएं में सोते के पास उतर गई और अपना घड़ा भर के फिर ऊपर आई।
हाँ।
तब वो दास उसे भेंट करने को दौड़ा और कहा, अपने घड़े में से थोड़ा पानी मुझे पिला दे।
हम्म
उसने कहा, हे मेरे प्रभु, ले पी ले। और उसने जल्दी से घड़ा उतार कर हाथ में लिए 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 उसको पिला दिया। जब वो उसको पिला चुकी तब कहा, मैं तेरे ऊँटों के लिए भी तब तक पानी भर भर लाऊंगी जब तक वे पी न चुके।
आमीन। तब तक अब सोचिए, इस लड़की ने और बताया कि साहब मैं कौन हूं। आमीन। हेलो, वो आशीष का कारण बन गई। आज परमेश्वर ने हमें क्यों बचाया है? परमेश्वर ने हमें क्यों बचाया? कभी सुना, सोचा है आपने? मैंने वैसे कई बार आपको बताया कि परमेश्वर ने हमें छुटकारा क्यों दिया, परमेश्वर ने पापों श्रापों से हमें मुक्त क्यों किया, ताकि हम दूसरों के लिए आशीष का कारण बने। आमीन। मैं नहीं जानता किसी को। Bible क्या कहती है कि अगर कोई आपको आपसे एक किलोमीटर चलने के लिए बोले तो दो किलोमीटर चलो। ये उसकी बात नहीं कर रहा जो आपको जानता है, जो नहीं जानता उसके साथ चलो। इसने कहा तब तक मैं आपके ऊंटों को पानी पिलाती रहूंगी जब तक कि वो
पी ना चुके।
पे पी ना चुके हैं। कितना बड़ा चैलेंज लिया उसने। लड़की थी, उसकी भी सहेलियां साथ में होंगी, उसके भी कुछ अपॉइंटमेंट्स होंगे, उसको भी जाना होगा, खेलना होगा, कूदना होगा। दस ऊँटों को पानी पिलाना, बीस बीस बाल्टियां भरना, it's not a easy thing. लेकिन ये स्वभाव परमेश्वर ने उसके अंदर रखा था। Praise the Lord. इसलिए इस चैप्टर को अगर पढ़ेंगे चौबीसवें चैप्टर में, तो इसमें आपको दिखता है एक कलीसिया दिखता है। हालेलुया। रिबका एक कलीसिया के रूप में है, इसहाक प्रभु यीशु के रूप में है, और एलीएजेर पवित्र आत्मा के रूप में है। Praise the Lord. आमीन। आपको हर पल अपना जीवन जीते समय यह समझना है कि पवित्र आत्मा कैसे अगुवाई कर रहा है। हमेशा आत्मा में चलिए आप, कि पवित्र आत्मा कैसे काम कर रहा है। You have to alert. आप घर में बैठे हैं, आपके पड़ोस में कोई, कोई बहन है, उसका बच्चा गिर गया है, उसको जरूरत है, आपको उसी समय पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलना है। हेलो, आपको क्या दिया है परमेश्वर ने? मुझे अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा है। Praise the Lord. किसके पास, कितनों के पास उसकी समानता है? कितने विश्वास करते हैं कि मेरे पास यीशु की समानता है, मेरे पास उसका स्वरूप है? कितने विश्वास करते हैं? कितने विश्वास करते हैं? है आपके पास? हेलो, आपके पास परमेश्वर की समानता है, परमेश्वर का स्वरूप है। किसके लिए? वक्त आने पर देने के लिए है या संभाल कर रखने के लिए? आमीन। कभी भी आपको उस स्वभाव, वो स्वभाव जो मेरे पास परमेश्वर ने मुझे दिया है, किस लिए दिया है? ताकि मैं उस स्वभाव को किसी और को दूं। आमीन। हमें जो परमेश्वर ने दिया किसके लिए दिया है? ताकि मैं किसी और को दूं, किसी और के लिए आशीष का कारण बनूं। Praise the Lord. तो यहां पर वो क्या बोलती है कि जब तक वे पी ना चुके मैं उन्हें पिलाऊंगी। आमीन। ये क्या था एलीएजेर की प्रार्थना? स्ट्रेट, कुछ मिलावट था? परमेश्वर क्या चाहता है कि आपकी प्रार्थना स्ट्रेट होनी चाहिए। कई लोग मुझसे प्रार्थना कराने के लिए आते हैं, उनकी प्रार्थना स्ट्रेट नहीं होती है। अभी एक बहन आई कि मेरी बेटी के लिए प्रार्थना करिए, उसको बच्चा नहीं हो रहा है, बच्चा हो जाए। मैंने कहा ठीक है, क्या चाहिए आपको, क्या प्रार्थना करूं? नहीं नहीं, कुछ भी, कुछ भी हो जाए, बस बच्चा हो जाए, कुछ भी हो जाए। अरे कुछ भी क्या, बंदर का बच्चा हो जाए चलेगा? क्या हो जाए? पास्टर मुझे लड़की चाहिए, पास्टर मुझे लड़का चाहिए। आप क्यों नहीं मांगते हैं? कुछ भी दे दीजिए। क्यों दे दे परमेश्वर कुछ? बरतिमाई जब आया अंधा, यीशु मसीह ने पूछा तुझे क्या चाहिए, मैं तेरे लिए क्या करूं? क्या यीशु मसीह को नहीं दिखता था कि वो अंधा है, भिखारी है? क्यों? वो आपसे पूछ रहा है आपको क्या चाहिए, व्हाट यू वांट। आपको किसकी कीमत ज्यादा है?
हालेलुया। हमेशा याद रखिए परमेश्वर से आप क्या मांग रहे हैं। यस, आपको लड़के के लिए अच्छी लड़की चाहिए, बोलिए ऐसी ऐसी लड़की चाहिए मुझे, खूबसूरत हो, पढ़ी लिखी हो, मसीह हो। आप बताइए परमेश्वर को मुझे ये लड़की चाहिए, ऐसी चाहिए, बोलिए। कुछ भी नहीं, कुछ भी दे दीजिए, कुछ भी नहीं होता है। मेरा घर ऐसा चले, मुझे ऐसा आशीष दीजिए, मैं मेरे पति में ये गुण आने चाहिए। मेरी बहन, आप परमेश्वर से मांग रही हैं। हालेलुया। आज आपके अगर बच्चा परमेश्वर ने बीज डाला है, अभी से मांगिए, वो आपके हाथ में है, आपके हाथ में है, परमेश्वर के हाथ में नहीं है। परमेश्वर ने दे दिया, आप कैसा बीज चाहिए आप बोलिए, और वो बोलकर बच्चे से बोलिए। Hallelujah, praise the Lord. अभी से बच्चे को बताइए कि तू पिता परमेश्वर का बेटा है। हालेलुया। उससे कहिए कि तू यहां है, सुन मेरी बात सुन, हंसी नहीं, फैक्ट है। आपको पता है तीन साल तक का बच्चा, तीन साल तक जब वो मां की कोख से बाहर निकलता है, तीन साल तक उसमें इतनी ग्रेस्पिंग पावर होती है ना, इतनी शक्ति होती है, वो जब ग्रेस्प करता है, आप जो बोलते हो लेता है, जिस माहौल में लेगा उसकी उसकी लैंग्वेज ऐसे कैच करता है वो। अरे एक मराठी के घर में पैदा हुआ, एक साल में मराठी बोलने लगे ऐसे। ग्रेस्पिंग पावर उसकी बहुत तेज होती है उस तीन साल के बच्चे को। इसलिए हन्ना तीन साल तक अपने बच्चे को दूध पिलाती रही। योकोबेद तीन साल तक, तीन महीने तक मूसा को दूध पिलाती रही। आप क्या मांग रहे हैं? परमेश्वर ने मुझे अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा है। परमेश्वर ने आपको मांगने के लिए होंठ दिए हैं, यीशु का नाम दिया है आप, उसने आपको। आप क्या मांग रहे हैं? और जो मांग रहे हैं उसके अनुसार काम करिए आप। हन्ना के बच्चा नहीं हो रहा था, याद है आपको पहला शमूएल एक का पांच, उसको बच्चा नहीं हो रहा था, उसकी कोख बंद कर दी थी परमेश्वर ने, क्योंकि जैसे ही वो बच्चों की आवाज सुनती थी, बच्चे रोते थे, बिलखते थे, उसकी जो सौतन थी पिन, पेनिन्ना, उसके बच्चे हो रहे थे, वो रोती थी और जलती थी, जलती थी कि इसके बच्चा हो रहा है, मेरा बच्चा क्यों नहीं हो रहा है, मुझे भी बच्चा चाहिए। परमेश्वर आपकी प्रार्थनाओं से जलन निकालना चाहता है। नो, जब आप प्रार्थना करें आपके अंदर कोई जलन किसी के लिए नहीं होनी चाहिए।
परमेश्वर दया कर मुझे घर दे। इनका दो बेडरूम घर है, आपका टू बेडरूम हॉल का, मेरा क्यों नहीं है? नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि आपकी प्रार्थना का आधार जलन है। आपकी प्रार्थना का आधार जलन है कि साहब इनका टू बेडरूम हॉल का फ्लैट है, मैं इनसे पहले से प्रभु आपके चरणों में हूं, दशांश भी दे रही हूं, सब कुछ दे रही हूं, ये आगे बढ़ रहे हैं और मैं पीछे हूं, नहीं मिलेगा। हालेलुया। हन्ना यही करती थी, पनिन्ना के बच्चा है, मुझे बच्चा दीजिए। उसकी कोख परमेश्वर ने बंद कर दी। लेकिन जब उसे एहसास हुआ, प्रेज़ द लॉर्ड, जब उसे एहसास हुआ कि मेरा कुछ भी नहीं है, मैं किसी योग्य नहीं हूं, जिस दिन आप प्रार्थना करेंगे पिता मैं कुछ भी नहीं हूं, मेरे अंदर कोई बुद्धि नहीं है, मेरे अंदर कोई शक्ति भी नहीं है, मुझे सोचने की भी सलाहियत नहीं है, मुझे तू ले चल, तेरी बुद्धि से मेरे जीवन में काम हो, तेरी समझ के अनुसार मेरे जीवन में काम हो। प्रेज़ द लॉर्ड। तब परमेश्वर अपना हाथ बढ़ाएगा। हालेलुया, हालेलुया। और जैसे ही उसने विश्वास किया, उसने महसूस किया हन्ना ने कि नहीं, मेरा मांगने का तरीका मुझे गलत करना है, मेरे मांगने के तरीके को मुझे अलग करना है, तब उसने वाचा बांधी। दसवां पढ़िए, एक का पहला शमूएल एक का दस। और वो मन में व्याकुल होकर यहोवा से प्रार्थना करने और बेलक बेलक कर रोने लगी। ग्यारहवां,
और उसने ये मन्नत मानी, हे सेनाओं के यहोवा, यदि तू अपनी दासी के दुख पर सचमुच दृष्टि करे और मेरी सुधि ले और अपनी दासी को भूल न जाए और अपने दासी को पुत्र दे, तो मैं उसे उसके जीवन भर के लिए यहोवा को अर्पण करूंगी।
आमीन। जीवन भर के लिए मैं तुझे समर्पित कर दूंगी, जीवन भर के लिए मैं अपनी सारी इच्छाओं को तेरे चरणों में समर्पित कर दूंगा, मेरे जीवन का मूल तू है। परमेश्वर मुझे मिनिस्ट्री दे ताकि मैं तेरे राज्य को बढ़ाऊं। परमेश्वर मुझे मिनिस्ट्री दे इसलिए नहीं ताकि मेरा बंगला हो जाए, मेरी गाड़ी हो जाए, नहीं। प्रेज़ द लॉर्ड। मैं तेरे जीवन भर समर्पित करूंगी, मुझे बच्चा दे ताकि मैं उसको तेरे जीवन भर तुझे समर्पित करूं। हालेलुया। जिस समय शमूएल आया उस समय न्यायियों का राज्य था, न्यायी। जजिस की अगर पुस्तक पढ़ेंगे आप, जजिस के बाद ये आती है शमूएल की पुस्तक, रूत के बाद, ये सॉरी, तो वहां पर आप पढ़ेंगे तो ये आखिरी न्यायी था ये। और परमेश्वर को जरूरत थी एक ऐसे बच्चे की जिसके द्वारा वो बात कर सके।
लेकिन हन्ना ने जब प्रार्थना की कि मुझे बच्चा दे, और Bible कहती है कि उसकी कोख परमेश्वर ने खोली। क्या किया उसने? उसकी कोख खुलने के बाद क्या किया उसने? उसने कोई बर्थडे नहीं बनाया अपने बच्चे का, बच्चे के लिए कोई पोशाक लेकर नहीं आई, बर्थडे का खिलौना लेकर नहीं आई, मिठाई लेकर नहीं आई। अलकाना का, अलकाना उसका हस्बैंड था, बहुत अमीर था। Praise the Lord. वो सिर्फ अपने बच्चे को दूध पिलाती रही और बताती रही कि परमेश्वर कौन है, तेरा काम क्या है, तेरा पिता परमेश्वर है, तेरी मां परमेश्वर है। इसलिए उसका नाम उसने शमूएल रखा। शमूएल का मतलब है परमेश्वर की ओर से। Praise the Lord. आप जो मांग रहे हैं क्या उसके अनुसार जीवन बिता रहे हैं? परमेश्वर मुझे आशीष दीजिए और मैं आपका अच्छा सेवक बनूं, मैं अच्छा प्रचारक बनूं। Very good. क्या प्रचार में समय लगा रहे हैं या इतना कहना काफी था और घूम रहे हैं संसार में? आप समझ रहे हैं परमेश्वर पीछे पीछे आएगा अभी। आमीन। कुछ पाने के लिए आपको अपना बहुत कुछ देना पड़ता है, याद रखिए। आप लोग समझे नहीं। कुछ परमेश्वर के राज्य को पाने के लिए आपको पूरा संसार की अपनी इच्छाएं, अभिलाषाएं, आकांक्षाएं सब परमेश्वर के चरणों में देनी पड़ती हैं। ऐसे नहीं मिलता परमेश्वर का राज्य, ऐसे नहीं मिलता। ऐसी आप परमेश्वर की सेवा नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। आपके अंदर बोझ होना चाहिए। जो आप प्रार्थना कर रहे हैं उस प्रार्थना के अनुसार आप जीवन बिता रहे हैं। आमीन। परमेश्वर क्या देखता आपके हिसाब से? ये पढ़िए आप दूसरा, दूसरा इतिहास सोलह का नौ।
देख, यहोवा की दृष्टि सारी पृथ्वी पर इसीलिए फिरती रहती है कि जिनका मन उसकी ओर निष्कपट रहता है उनकी सहायता में वो अपनी सामर्थ दिखाए।
आमीन।
मैंने मैं
परमेश्वर की दृष्टि सारी पृथ्वी पर इसलिए फिरती रहती है कि जिनका मन परमेश्वर में
लग निष्कपट रहता है।
निष्कपट रहता है उसकी सहायता में परमेश्वर अपना सामर्थ्य दिखाए। उसकी सहायता करने के लिए परमेश्वर अपने सामर्थ्य को भेजे। आप सोचिए, क्या परमेश्वर की सहाय-, परमेश्वर सहायता आपकी नहीं कर सकता ऐसे? लेकिन वो चाहता है अपने सामर्थ्य के द्वारा आपकी सहायता करना। लेकिन कब? जब आपका मन उसमें लगेगा। हमारे कई भाई बहन हैं जिनको Bible पसंद, Bible पढ़नी नहीं आती, तब भी परमेश्वर आपके जीवन में काम कर रहा है, क्योंकि आप मन से मांग रहे हैं। Praise the Lord. आपके मन में क्या है? आपके मन में प्रभु है, आपके मन में प्रेम है। प्रेम ज्ञान नहीं देखता है, प्रेम ज्ञान नहीं देखता है। इसलिए परमेश्वर का प्रेम जो आपके लिए है वो आपकी सहायता करना चाहता है अपने सामर्थ्य के द्वारा। जोर से तालियां बजाइए। इसलिए प्रार्थना वो करिए और उस प्रार्थना के अनुसार चलिए। अगर आप प्रार्थना करते हैं और उसके अनुसार नहीं चलेंगे और आप सब समझते हैं कि आपकी प्रार्थनाएं पूरी हो जाएंगी तो गलत है। आज का वचन आपने ग्रहण किया, प्रेज़ द लॉर्ड। बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है।